नेपाली प्रवतारोही कामीरिता सेरपा ने अपना ही रिकोर्ड तोड़ दिया मांट एवरिस्ट में सबसे अधिक बार चड़ने का रिकोर्ड अपने नाम किया दोस्तों कामेरिता सिर्पा जो नेपाल के परवतार होई है तो इन होने मांटरेस्ट में सबसे अधी बार चड़ने का रिकोड अपने नाम किया तो इसके बार में पूरी जानकारी को देखते हैं और यह current affairs से related है तो current affairs एकजामों में बहुत सारे questions पूछे जाते हैं current affairs से तो आपको यह जानकारी को ध्यान रखना है अच्छे से याद करना है तो जो चैनल में नए आया है वह चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडि पर वही कामिरिता सेरपा ने 7th मैं 2021 को मांट एवरिस्ट पर चड़कर सबसे अधिक बार एवरिस्ट चड़ने का रिकोड अपने नाम किया और यहां उनकी 25 बार मांट एवरिस्ट की चड़ाई थी तो यह जो परवतार हो ही है जिनका नाम है कामिरिता सेरपा इन्होंने 7 म 2021 को मांट एवरिस्ट पर चड़ाई पूरी किये और यहां उनकी 25 बार की मांट एवरिस्ट की चड़ाई थी इससे पहले इन्होंने 24 बार मांट एवरिस्ट पर चड़ाई किये थे इनकी बर्तमान उम्र है 52 यानकी 52 बर्स यह कामिरिता सेरपा है जो सबसे ज़्यादा बार मांट एवरिस्ट की चड़ाई पूरी किये इन्होंने 24 बार 2019 में मांट एवरिस्ट पर चड़ाई पूरी किये थे तो इन्होंने जो पिछला 24 बार चड़ाई के थे तो 24वा जो था वह दोजार 19 में इन्होंने चड़ाई पूरी किये थे दोस्तों यहाँ भी एक अनोखा रिकोर्ड है कि एक महिने में दो बार चड़ाई इन्होंने 2019 में ही किये थे यानि कि 2019 में ही एक महिने में ये दो बार माउंट एरिस्ट भता किये थे दोस्तों ये पहली बार मैं 1994 को माउंट एरिस्ट पर चड़ाई पूरी की थी तो इनके द्वारा पहली बार मैं 1994 में माउंट एरिस्ट पर चड़ाई पूरी किया गया था तो दोस्तों अभी अगर बरतमान में question पूछा जाता है कि Mount Everest पर सरवादी बार चड़ने का record किस ने कायम किया है तो इसका उत्तर हो जाएगा कामी रिता सिर्पा और ये किस देश के हैं तो यहाँ है नेपाल के तो आपको यह जानकारे को ध्यान रखना है से एकजामों में question बनता ही बनता है तो दोस्तों आप लोग वीडियो को जादा जादा शेयर कीजे और वीडियो कैसे लगा इसके बारे में भी आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताईए थेंक्यू दोस्तों